Hello everyone, welcome to my YouTube channel AH Helpline. कैसे हैं आप लोग? सो, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे दिसंबर 2022 टर्म एंड एग्जाम के EXAM FORM के बारे में। जैसा कि आप लोगों को पता है कि दिसंबर 2022 टर्म एंड एग्जाम का डेट शीट ऑलरेडी रिलीज कर दिया गया है। 2 दिसंबर से 10 जनवरी के बीच में एग्जाम कंडक्ट करवाए जाएंगे। नाउ अभी स्टूडेंट के अंदर सबसे ज़्यादा डाउट ये चीज़ को लेकर है कि जब 2 दिसंबर से एग्जाम स्टार्ट हो रहे हैं तो फिर EXAM FORM अभी तक क्यों नहीं रिलीज किया गया, इसके पीछे क्या वजह है और कब तक EXAM FORM रिलीज किया जा सकता है, इन सब के बारे में हम इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। आप लोग वीडियो को ध्यान से और कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा। AH Helpline चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो हर एक एक तरह से इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। नाउ देखो, नॉर्मली दिसंबर टर्म एंड एग्जाम के लिए EXAM FORM सितंबर में रिलीज कर दिए जाते हैं एंड जून सेशन के लिए EXAM FORM मार्च में रिलीज कर दिए जाते हैं। लेकिन जब से कोविड का सिचुएशन आया हर एक एग्जाम को पोस्टपोन किया जाने लगा। एग्जाम पोस्टपोन हुआ इसलिए EXAM FORM भी लेट से रिलीज किया जाने लगा। लेकिन दिसंबर 2022 टर्म एंड एग्जाम से तो सब कुछ पहले जैसा होने जा रहा है, यानी कि जिस तरीके से पहले एग्जाम कंडक्ट करवाए जाते थे उसी तरीके से इस बार भी दिसंबर 2022 का एग्जाम कंडक्ट करवाया जा रहा है, यानी कि 2 दिसंबर से एग्जाम पोस्टपोन नहीं हो रहा है। तो उस सिचुएशन के हिसाब से अभी तक EXAM FORM रिलीज कर दिया जाना चाहिए, लेकिन अभी तक EXAM FORM जो रिलीज नहीं किया गया इसका बहुत बड़ा वजह इग्नू खुद है और इग्नू के मैनेजमेंट खुद है, क्योंकि वो लोग इतने सारे स्टूडेंट को संभाल नहीं पा रहे हैं, उनका टाइम पे एग्जाम नहीं कंडक्ट करवा पा रहे हैं और सबसे ज्यादा टाइम पे रिजल्ट डिक्लेयर नहीं करवा पा रहे हैं। अब इसको ध्यान से समझो, आपको भी समझ में आ जाएगा कि EXAM FORM क्यों नहीं रिलीज किया गया। देखो, दिसंबर टर्म एंड एग्जाम जो मार्च में कंडक्ट करवाया गया था उसका रिजल्ट अभी तक कंप्लीट रिजल्ट डिक्लेयर नहीं किया गया है। बहुत सारे हजारों स्टूडेंट हैं जिनका अभी तक रिजल्ट डिक्लेयर नहीं किया गया है, जिन्होंने दिसंबर टर्म एंड एग्जाम दिया था, और अभी वही स्टूडेंट जिनका रिजल्ट डिक्लेयर नहीं किया गया था उन्होंने जून 2022 का भी एग्जाम दे दिया, इसका भी रिजल्ट डिक्लेयर नहीं किया गया। अब ये आ, मैं आपको बताना चाहूंगा कि इग्नू ने जब जून 2022 का EXAM FORM रिलीज हुआ था उस वक्त एक बात ये बताया था कि जो भी दिसंबर 2021 टर्म एग्जाम के स्टूडेंट का रिजल्ट पेंडिंग है उनको बोला गया था कि आप जून 2022 का EXAM FORM फिलअप कर दो, आपका अगर रिजल्ट पेंडिंग है तब भी आप EXAM FORM फिलअप कर दो, अगर आप EXAM FORM फिलअप करने के बाद से पास हो गए तो फिर आपका फीस को हम एडजस्ट कर लेंगे। लेकिन EXAM FORM के पोर्टल में फीस तो तब एडजस्ट किया जाएगा ना जब दिसंबर 2021 टर्म एग्जाम का कंप्लीट रिजल्ट डिक्लेयर हो जाए और इग्नू के पास ये डेटा हो जाए कि किसका फीस को एडजस्ट करना है, किसका फीस को एडजस्ट नहीं करना है, क्योंकि EXAM FORM के पोर्टल जब स्टार्ट किया जाता है तभी फीस को एडजस्ट किया हुआ रहता है। तो ये जब तक यहाँ पे कंप्लीट रिजल्ट डिक्लेयर नहीं होगा तब तक इग्नू के पास ये डेटा आएगा नहीं। इसलिए कोशिश किया जा रहा है कि दिसंबर 2021 टर्म एग्जाम का जो भी स्टूडेंट का रिजल्ट पेंडिंग है उसका जल्द से जल्द रिजल्ट डिक्लेयर किया जाए ताकि IGNOU EXAM FORM के पोर्टल में उसका फीस को एडजस्ट कर पाए। अगर जो भी स्टूडेंट ने फीस दे दिया है और उनका रिजल्ट यहाँ पे डिक्लेयर हुआ है और वो पास हो गए हैं तब, क्योंकि इग्नू ने ऑलरेडी EXAM FORM के पेज में इसको बता दिया था। दूसरा वजह यह है कि जून 2022 का, ये तो दिसंबर 2021 का रिजल्ट पेंडिंग है, अभी जून 2022 का सिर्फ 8 अपडेट पब्लिश किया गया है और इसमें अभी आई मीन मुश्किल से 20 से 30% स्टूडेंट का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया, बाकी अदर स्टूडेंट का तो अभी रिजल्ट पेंडिंग ही है। तो जो भी स्टूडेंट का रिजल्ट ही डिक्लेयर नहीं होगा तो फिर वो नेक्स्ट एग्जाम का EXAM FORM फिलअप कैसे कर पाएंगे। प्लस जो भी स्टूडेंट का रिजल्ट डिक्लेयर होगा उनको पता चलेगा कि वो पास हो हैं या फेल हैं, तभी तो वो नेक्स्ट सेशन का एग्जाम दे पाएंगे ना। तो रिजल्ट डिक्लेयर होगा उसके बाद से ये सारा चीज हो पाएगा और तभी EXAM FORM का पोर्टल स्टार्ट हो पाएगा, ठीक है। तो ये वजह है रिजल्ट डिक्लेयर ना होने का। और जो फीस एडजस्टमेंट का है वो अभी डेटा नहीं है, जिसकी वजह से EXAM FORM का पोर्टल स्टार्ट नहीं किया जा रहा है। मैंने एसएसडी के कुछ ऑफिशियल से बात किया तो उनको भी अभी नहीं पता है कि EXAM FORM कब रिलीज किया जाएगा, क्योंकि अभी तक तो रिजल्ट जो डिक्लेयर होता है ये तो इवैल्यूएशन सेंटर के ऊपर डिपेंड करता है कि वो कब पेपर चेकिंग करके भेज रहे हैं, तब उसके बाद रिजल्ट डिक्लेयर होता है और उसी हिसाब से EXAM FORM का पोर्टल स्टार्ट किया जाएगा। ना अगर आप लोग पूछोगे कि EXAM FORM तब कब स्टार्ट किया जाएगा या कब किया जा सकता है, तो मैं आपको बता दूं कि 15 अक्टूबर मैक्सिमम है, 15 अक्टूबर से लेट नहीं होगा EXAM FORM रिलीज होने में। उसका वजह यह है कि इस बार एग्जाम जो हो रहा है दिसंबर का वो 2 दिसंबर से ही स्टार्ट हो रहा है। अगर 15 अक्टूबर से EXAM FORM स्टार्ट हो जा रहा है तो नॉर्मली EXAM FORM फिलअप करने के लिए 1 मंथ तक का टाइम दिया जाता है और थोड़ा सा, अ, डेट को भी एक्सटेंड किया जाता है विथ लेट फाइन। तो अगर 15 अक्टूबर से स्टार्ट होगा तो 15 नवंबर और डेट एक्सटेंड किया जाएगा तो 20 नवंबर, और 7 दिन पहले आप लोग का हॉल टिकट रिलीज हो जाता है और 2 दिसंबर से एग्जाम ही स्टार्ट है, ठीक है। तो EXAM FORM मोस्ट प्रोबेबली 15 अक्टूबर या उससे पहले रिलीज कर दिया जाएगा, उससे लेट नहीं होगा क्योंकि इस बार एग्जाम का डेट पहले ही आ गया है और 2 दिसंबर से एग्जाम स्टार्ट है और EXAM FORM फिलअप करने के लिए 1 मंथ तक का टाइम दिया जाता है। तो इन बिटवीन होगा ये कि, अ, दिसंबर टर्म एंड एग्जाम के जितने भी स्टूडेंट का रिजल्ट अभी भी पेंडिंग है उनका रिजल्ट, अ, जल्दी से जल्दी डिक्लेयर किया जाएगा। साथ ही साथ जून 2022 टर्म एंड एग्जाम का जो भी स्टूडेंट का पेंडिंग है उसका भी रिजल्ट डिक्लेयर किया जाएगा ताकि 15 अक्टूबर तक मैक्सिमम स्टूडेंट का रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाए या इवन 70 से 80% भी स्टूडेंट का रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाए तो फिर EXAM FORM रिलीज कर दिया जाएगा, क्योंकि तब तक स्टूडेंट को पता चल जाएगा कि कितने पेपर का एग्जाम देना और कितने पेपर में बैक लगा हुआ है। तो आप लोगों को समझ में आ गया दिसंबर दो इक्कीस टर्म, सॉरी दिसंबर दो बाईस टर्म EXAM FORM रिलीज नहीं होने का वजह और दिसंबर दो बाईस टर्म EXAM FORM कब रिलीज किया जा सकता है, ठीक है। सो यही सब था इस वीडियो में, दिसंबर 2022 टर्म इन EXAM FORM कब रिलीज किया जा सकता है और उसका क्या वजह है उसके बारे में आप लोगों को डिटेल इन्फॉर्मेशन दे रहा था। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को इन्फॉर्मेशन यूजफुल लगा होगा, इसलिए वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि उनको भी ये सभी इन्फॉर्मेशन मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। अगर आप AH Helpline चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो मेक श्योर आप लोग पहली फुर्सत में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। So thank you so much for watching this video. Have an awesome day. Thank you so much.